साढ़े छः करोड़ साल पहले पृथ्वी पर उल्कापिंड गिरा, जो कि उस वक्त के पहाड़ के तीन गुना बड़ा था, जिसके साथ और भी छोटे छोटे उल्कापिंड गिरते रहे, मानो जैसे आग की बारिश हो रही हो, जिससे उस वक्त का हर एक जीव मारा गया, जिससे पृथ्वी पूरा ठंडा हो गया। हालांकि ये उल्कापिंड का गिरना एक तरह से अच्छा ही था, क्योंकि इससे पृथ्वी की खुद की रक्षा करने की शक्ति जाग गई, जो एक डायनासोर में चली जाती है ताकि वो पृथ्वी की रक्षा कर सके बाहरी ग्रह के हमले से। और ऐसे ही हुआ Starbrand का जन्म, आरंभ काल का सबसे पहला महान हीरो, जो उस वक्त के क्री हमले से पृथ्वी की रक्षा की। करोड़ों साल बाद विन और बार्क, दो आदि मानव जो कि कुछ अलग होने की वजह से अपने कबीले से अलग एक बगीचे में आराम से रहते हैं। विन जब अपने कबीले के साथ रहता था तब से ही वो कुछ अलग था। उसे एहसास हो गया था कि अगर उसकी सच्चाई सबको पता चल जाएगी तो उसे निकाल दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले ही वो एक बगीचे में चला जाता है जो वो सपने में देखा था, और वहीं उसे बार्क मिलता है, जिसकी कहानी भी विन जैसी होती है। उन दोनों को जिंदगी गुजारने के लिए सब कुछ वही बगीचे में मिल जाता है। विन और बार्क वही रहते हैं और एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। एक दिन वही बगीचे में कुछ डेविएंट्स आते हैं जो देखने में काफ़ी अजीब थे और वो पृथ्वी के अंदर रहते थे। वो सबके पास खतरनाक हथियार थे जो कि काफ़ी आधुनिक भी थे। उनमें से एक विन और बार्क को देखते ही,
यम बगीचे पर कब्जा कर लो और मार दो इन जी एन डी यू को।
डेविएंट्स को देखते ही विन डर जाता है, लेकिन बार्क अपने थैले से कुछ निकाल कर उनके तरफ फेंकता है, जिससे वो सब घायल हो जाते हैं। और उसके बाद बार्क उन सब पर हमला करने लगता है। जब वो सब इन दोनों से नहीं जीत पाते तो वो चुपके से वहां से चले जाते हैं। रात में विन और बार्क साथ में बैठे रहते हैं एक जगह आग जलाकर। दोनों के मन में यही बात रहती है कि उन्हें ये बगीचा छोड़कर जाना चाहिए क्योंकि वो सब फिर हमला करेंगे, लेकिन जाए तो जाए कहाँ, बाहरी दुनिया के लोग भी उन दोनों को मार देंगे। अगली सुबह बार्क विन को बताता है कि वो अब दूसरी तरह से हमला करेंगे। उसके बाद दोनों एक ऐसी जगह जाते हैं जहाँ का सब उन दोनों को पता रहता है। वहीं बार्क विन को बताता है कि चाहे कितने भी डेविएंट्स आ जाए वो हमेशा उसकी रक्षा करेगा। उसी वक्त वही धरती हिलने लगती है और देखते ही देखते वही ज़मीन के अंदर से एक अजीब सा कुछ आता है। वही ज़मीन फटने की वजह से वो दोनों नीचे गिरते हैं। वही जब विन को होश आता है तो बार्क को आवाज़ लगाता है। जवाब नहीं मिलने पर वो इधर उधर देखता है और वहीं उसे बार्क मरा हुआ मिलता है। ये देख विन रोने लगता है और जैसे ही वो वहीं मरे हुए डायनासोर को छूता है वो तुरंत ही लाल रंग के एक विशाल हल्क जैसे में बदल जाता है। वो बगीचा उन दोनों को ये शक्ति के लिए अपने पास बुला रहा था और इसी शक्ति के लिए डेवियंट्स भी वहाँ हमला करते थे। विन ये शक्ति से बदलने के बाद सोचता कि इसके लायक वो नहीं है, बार्क होता तो कितना अच्छा काम करता ये शक्ति पाकर। मैं मैं तो बस ये दुनिया बर्बाद करना चाहता हूँ। और तभी वहीं डेविएंट्स आते हैं। उन्हें लगता है कि वो शक्ति ढूंढ लिए हैं जिससे वो पूरी कायनात पर राज करेंगे। लेकिन तभी वहीं विन जो Starbrand बन चुका था वो आता है। वो सोचता रहता कि कोसों दूर बन रहे ग्रह तक को सुन पा रहा है। इतना जीवित वो कभी महसूस नहीं किया, लेकिन साथ ही वो इतना अंदर से खाली भी कभी महसूस नहीं किया।
उसके बाद वो वही सभी डिविएंट्स को मार देता है। इसके बहुत दिनों बाद वो उस वक्त के एवेंजर से मिलता है और उनका हिस्सा बनता है। वो सब मिलकर पृथ्वी की कई बार रक्षा भी करते हैं। काफ़ी दिनों बाद बाकी के avengers सब पैंथर के कबीले में आराम से खाते पीते रहते हैं और Starbrand वही एकांत में बैठा रहता है, जिस पर फिनिक्स बताती है कि ये Starbrand अब दोबारा कभी खाना नहीं खाएगा और वो इस पृथ्वी के किसी कोने से भी नहीं है, क्योंकि वो जिस बगीचे से था उसे उसने खुद जला दिया था। उसके बाद जब थॉर का जन्म हो रहा था तब फ्रॉस्ट जायंट उसको मारने आते हैं और उसी वक्त वो एवेंजर के साथ मिलकर सारे जायंट्स को मारता है। उसके बाद जब avengers टाइम ट्रैवल करके मल्टीवर्सल मास्टर्स ऑफ इविल को मारने पास में जाते हैं, तब वहीं प्री हिस्टोरिकल एवेंजर्स से उसकी मुलाकात होती है और फिर दोनों avengers में लड़ाई होती है, जिसके कुछ समय बाद ही वहीं डूम एबव ऑल आता है और जब Starbrand उससे लड़ता है तो डूम अपनी शक्ति से ही उसे मांस के बने बॉल में बदल देता है और फिर वहीं मल्टीवर्सल मास्टर्स ऑफ इविल आते हैं। कहानी खत्म। तो दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी कहानियों के लिए जुड़े रहिए the Comicoholic के साथ। शुक्रिया।